एधरबाद में बीजेपी उमिद्वार माधवी लता के एक वीडियो को लेकर सियासत फुल है इस वीडियो में माधवी लता तीर चोड़ने का इशारा करते हुए भाशन दे रही है अब आरोप ये है कि माधवी लता ने एक मस्जिद के तरफ इशारा किया था OEC ने इस वीडियो को लेकर पलटवार किया है और धन क्यदार पर बोट देने की अपील भी कर दी लगे हाथो देखिए और सुनिए तीर का इशारा कहां लगा तीर माधवी का सियासी तीर दस सेकेंड का ये वीडियो राम नौमी के दिन का है जब हैदराबाद से बीजेपी की उमीदवार माधवी लता चुनावी प्रचार के लिए निकली थी वो खुली जीप में सवार थी और साथ में थे जोश से भरे सैक्णो समर्था लेकिन इस बीच माधवी के इस प्रतिकात्मक एक्शन पर सियासत सुलक गई माधवी ने प्रचार रैली के दोरान हाथ में धनुष उठा कर तीर चलाने की एक्टिंग की और इस दोरान कैमरे की जद में एक मस्जिद आती है माधवी लता के सामने लड़ रहे अस्दुदीन वैसी से लेकर एक समुदाय ये शिकायत कर रहे हैं कि माधवी ने जान बूच कर एक मस्जिद की तरफ इशारा करके संकेत में तीर चलाया यानि मस्जिद उनके निशाने पर थी फिर से देखिए कैसे एक 10 सेकेंड का वीडियो सियासी मुदा बन गया माधवी संकेत में तीर चलाने के बाद हस्ती भी हैं उनके इस मूब पर रैली में शामिल लोग भी जोश से भर उठते हैं और मुस्कुरा देते हैं लेकिन अब माधवी कह रही हैं कि उनके वीडियो को एडिट कर दिया गया था ये देखिए ये अतली वीडियो है ये देखिए हम दनुश उटा है तीर मारे अब बताईए आप ये अंतुवा कुछ और अंजान बिल्लिंग के उपर अब इसका देखिए कैसा बदल दिये लोग चुनाओ और सियासत में प्रतीक और संकेतों की बड़ी एहमियत होती है हर चीज खुल कर बोली कही नहीं जाती और ऐसे में माधवी का ये तीर भले ही किसी अंजान इमारत पर चला हो लेकिन ये लगा कहीं और है ओ ऐसी अब माधवी के खिलाब धर्म के आधार पर वोटिंग की गुहार लगा रहे हैं वैसे माधवी भी सफाई में अपनी मुहीम धर्म के इर्दगिर्द बुन रही हैं वो अपने परचार के दोरान मंदिर मंदिर जाना नहीं भूलती कभी वो डोसा बना कर लोगों के करीब जाने की कोशिश करती हैं तो कभी मंदिर में दस्तक देती दिखती हैं मुकाबला कड़ा है OEC को ताकत जोकनी पड़ रही है लेकिन बड़े भाई के प्रचार में उत्रे अकवरुदीन OEC कहते हैं कि BJP ने उनके खिलाफ भी एक महिला को उतारा था इस बार भी एक महिला को उतारा है धर्म पर हैदराबाद की जंग परवान चड़ रही है देखना है नतीजा क्या होगा ब्यूरो रिपोर्ट आज तक तो तीर में इशारा किसकी तरफ विवाद इसको लेकर हो रहा है आपको सुनवाते हैं OEC और माधवी लटा ने इस पर क्या कुछ कहा है अब आप देख रहे हैं कि एक BJP के उम्मीदवार किसी एक इबादतगाह की तरफ मस्जिद की तरफ रुख करके इस तरह से इशारा कर रहे हैं कि उसके तरफ तीर मारेंगे अब भी आप वोट नहीं देंगे इससे पता चल रहा है ऐसे कितने गलत फेहमया यह लोगों के बीच में भी जा रहे है यह लोग से नहीं हो रहा हिंदू मुस्लिम यह एक तामे जो हम लेके आ रहे हैं सबका साथ सबका विकाज इससर पर पत्रा इनका इसा और अभी मैं बता रही हूं कुछ ने कर पाओगे आप कुछ ने कर पाओगे आप सबका साथ सबका विकास शुरू हो गया है और देश आगे जाने वाला है तो हैदरबाद के चुनावी मैदान में तीर और बीफ पर जंग जा रहे है भारती जंदापाटी उमिद्वार माधवी लथा ने मजजिद की तरफ पहले इशारा करके सांकेति तीर साधा तो वैसी ने इसे मजभब और बोट से जोड़ दिया वैसी फिर चुनावी दोरे पर निकले तो एक मांस दुकान रास्ते में पड़ी फिर देखिए क्या कहते हुए वो आगे बढ़ गए वो CAA और NRC को लेकर हर मुद्दी को अवा दे रहे हैं ताकि पूरी जंग को धर्म के इर्द गिर्द घुमाया जा सके को अवा जैसे में पूरी टाकिराओई चलिए अब्दुल बशीर का रुक करेंगे हमारे साथ हमारे समधता और जादा जानकारिया आप सभी के बीच रखने के लिए जोड़ चुकी है कि डेवलप्मेंट को लेकर आईए इस पर बात करिये और चुनाव का मुद्दा ये बनाईए लेकिन नेता गाहे बगाहे धर्म को लेकर आही जाते हैं अब मादवी लटा ने तीर छोड़ा कहां छोड़ा ये इंपॉर्टेंट हो गया है उसके सामने क्या था और वीव के दुकान पर खुद जा पहुँचे ओ वैसी ये चल के आ रहा है और इसको लेकर सियासत किस तरह से आप देख पा रहे हैं वहां पर विकास पर बुद्दा होता है लेकिन हैष्ञाप शहर में विकास तिर्फ एक बुद्दा नहीं रहता है ने उस प्रोसेशन में एक इशारे में बांड का तीर छोड़ा जो वीडियो में ऐसा लग रहा था कि वह मजजीद की तरफ जा रहा है लेकिन क्लारिफिकेशन में इंकार किया इन इंजामों पर और कहा कि यह सब साजिश है यह वीडियो जो वह बता रहे हैं वह एक हिस्सा है लेकिन दूसरा हिस्सा जो है उसमें यह साफ है कि वह बिल्डिंग की तरफ सोड़ा जा रहा है यह इस पर एप्टियासत चिट चुकी है और अधर वेसी ने अपने बयान में कल जो उन्होंने एक पब्लिक जादरिंग का पब्लिक मीटिंग की थी उसमें उन्होंने कहा कि इस वीडियो को देखकर आप वोट कीजिए आप जितने भी नौजवान है अगर हैसरबाद में आमन और शांती चाहते हैं बरकरा रखना चाह तो इसमें क्या है? इदरबाद के पुराने शहर में अपना दोरा जारी रखे थे तो इस अपने अपने तरीके से लोग कोशिश करते हैं कि उसमें लेका राएं अपने मुद्दे को और जनता के बीच जाएं वोट हासिल कर लें खैर इस वीबाद के बाद माधवी लथा ने कहा है कि वीडियो को गुमराह करके वोट हासिल करने का अरूप लगाया है आज तक में माधवी लथा से खास बात चितके ये देखिए ये असली वीडियो है ये देखिए हम दनुश उटा है तीर मारे अब बताईए आप ये अंत हुआ कुछ और अंजान बिल्लिंग के उपर अब इसका देखिए कैसा बदल दिये ये लोग इससे पता चल रहा है ऐसे कितने गलत फेहमिया ये लोगों के बीच मे है ये लोग से नहीं हो रहा हिंदू मुसलिम ये एकतामें जो हम लेकर आ रहे हैं hitting अबी में बता रहा हूं कुछ ने कर पाऊंगे आप कुछ ने कर पाओगे आप सबका साथ सबका विकास शुरू हो गया है और देश आगे जाने वाला है अरे आपको मैंने दिकाई दिया है असली वीडियो कौन सा है या मस्दिदी नहीं आया उपर से वो मस्दिद के उपर एक सफेद परदा था साथ हम भी मानते हैं हमारे लिए मंदिर कितना मुख्य है हमारे लिए मस्दिद भी इतना ही मुख्य है कितना एहमियत मंदिर रखता है उतना ही हमियत मस्दिद रखता है क्योंकि मंदिर में चाहे या मस्दिद में एक ही सिकाय जाता है शांती को कायम कर रखने के लिए, पसमंदों के लिए काम करने के लिए, ये तो ये मायम जैसे लोग है न, जो किराय के घर से निकल कर, पसमंदों के कुन से, अमीर बन जाते हैं साथ एकड़ों में, शानो शान महल बना कर, ये लोगों को क्या अतासाब करने के लिए, एक गलत वीडियो निकाल लेते हैं क्योंकि मैं सभी वीडियो दिख़ऄ दिया आपको गलत वीडियो निकालते और क्या करते हैं नवजवानं को बढ़काते हैं खतम हो गया ना इनका काम ये बैटे महलों में पत्तर लोंग우 को начина के नहीं मारता बेचार तो यह हामी बंसारी बनकर कहेंगे के भारत का मुसलमान खत्रे में हैं। अगर इनको हम भारत का वाइस प्रेसिडन बना दो अगर जम्मू काश्मीर का मुख्य मंतरी बना दो तो फारुक अब्दुल्ला महभूबा मुट्टी बनकर कहेंगे के काश्मीर पाकिस्तान का हिस्ता है। अगर इनको मिनिस्टर बना दो तो सिद्धिक उल्ला बनकर ये कहेंगे के ग्यान वापी में पूजा रोकी जाए। अगर इनको सामसद बना दो तो ओवैसी जैसा भार बनकर 15 मिनित का टाइम पूछेंगे। अगर इनको विधायक बना दो तो 15 मिनट का टेम पूछेंगे मेरी इस बात को याद रखिए कि जो लोग हमारे उजूद के खिलाफ हैं जो लोग हमारी सनाक को मिटाना चाहते हैं जो लोग हमारी तैजीब को खतम करना चाहते हैं अनला उनके हरकतों से हमको बता रहा है कि देखो ये लोग इसे हैं कुल मिलाकर असुदू दिनों वैसी धर्म के नाम पर ही मजब के अधार पर ही बोच करने की अपील कर रहे हैं भारती जनता पाटी पर नेशाना साधना नहीं भूलते उन पर आरोप लगाते हैं जब हैदराबाद में पहुंचे बीव की दुकान पर एक बार फिर से आप कुम दिखाते हैं और सुनवाते हैं कि क्या कुछ कह रहे थे हो ऐसे झाल पर नेन बीव कर दिखाते हैं